आज की यह वीडियो B.A 1st year के 1st semester के छात्रों के लिए महासंग्राम होने वाली है, जिनका सब्जेक्ट हिंदी काव्य है। उनके लिए वीडियो रामबाण है, क्योंकि आज की इस वीडियो में जो मैं आपको क्वेश्चन बताने वाला हूं, आपकी परीक्षा में 80 से 90% यही प्रश्न गारंटी के साथ आने वाले हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके इस बार परीक्षा जो होने वाली है उसके हिसाब से तैयार किए गए हैं। इसमें बहुत सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं और आपके आगामी परीक्षा के लिए जो क्वेश्चन, अ, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इस वीडियो हमने डाले हैं। तो ये वीडियो आपको पूरा जरूर देखना है। अगर आप 75 में से कम से कम, देखिए हर यूनिवर्सिटी में 75 नंबर का पर सब्जेक्ट होता है, तो अगर आप 75 नंबर में कम से कम 60 नंबर लाना चाह रहे हैं कम से कम, तो ये वीडियो आपको पूरा जरूर देखना होगा, क्योंकि एक एक क्वेश्चन और एक एक उसका उत्तर बहुत ही महत्वपूर्ण है। और मैं आपको बता दूं, मैं ये नहीं कहूंगा कि 75 में से 75 आप ला पाएंगे, लेकिन ये मैं गारंटी ले सकता हूं अगर आप अच्छे से मेरे द्वारा बताए गए क्वेश्चन का उत्तर तैयार करके जाते हैं तो आप 75 में से 60 नंबर बिल्कुल ला सकते हैं, क्योंकि मैं जो बोलता हूं वो 100% रियल बोलता हूं, ठीक है। मैं बोल नहीं सकता 75 में से 75 ला सकते हैं, लेकिन नहीं, जहां तक मेरे एक्सपेक्टेशन है वहीं तक मैं बोलूंगा, ठीक है। और ये वीडियो में जो क्वेश्चन है और आंसर भी है, ठीक है, दोनों है, ये नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन ही क्वेश्चन है। तो ये वीडियो आपको पूरा जरूर देखना होगा। और हाँ, अगर आप अच्छे से नंबर लाना चाह रहे हैं और अच्छे से तैयारी करना चाहिए तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा, फिर से बोल रहा हूं। तो चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। पहला प्रश्न है कि विद्यापति के पिता किसके राज्यसभासद थे। ये सारे क्वेश्चन B.A 1st year के 1st semester के हिंदी काव्य के हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो उसमें बहुत सारे कवियों से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि विद्यापति जो थे बहुत प्रमुख कवि थे, इनके पिता महाराज, अ, गणेश्वर सिंह, अ, के राज्यसभासद थे, ठीक है, गणेश्वर सिंह के राज्यसभासद थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि विद्यापति के पितामह और प्रति-, प्रतिमा, ठीक है, अ, प्रापितामह के नामों का उल्लेख कीजिए। विद्यापति जो कवि हैं, ठीक है, इनके पितामह, ठीक है, और प्रापितामह के जो नाम है वो निम्नवत हैं, ठीक है, अ, पितामह हैं जयदत्त योगेश्वर जी और प्रापितामह हैं वीरेश्वर, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पितामह को अभिनव जयदेव की उपाधि किसने दी थी? तो उन्होंने दी थी महाराज शिव सिंह ने, ठीक है। अगला है कि विद्यापति के गुरु का क्या नाम था? तो विद्यापति के गुरु का नाम था पंडित हरि मिश्र थी, ठीक है, पंडित हरि मिश्र जी। आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये क्वेश्चन आप सभी B.A 1st year के 1st semester के लिए तो महत्वपूर्ण है ही। यदि आप किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर रेलवे, बैंकिंग, एनीथिंग कुछ भी कर रहे हैं, तो ये उन सभी के लिए भी महत्वपूर्ण। अगर आप टीचिंग करेंगे आगे चल के या फिर एमए करेंगे, कुछ भी करेंगे, तो ये उन सभी के लिए भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप सभी को मालूम कि हिंदी हर क्षेत्र में अनिवार्य हो गया है, ठीक है, और पहले से भी अनिवार्य था और अनिवार्य है भी। अगला है कि विद्यापति के प्रमुख आश्रयदाताओं का नाम लिखिए, इतना महत्वपूर्ण है, इसे इग्नोर करेंगे। हम वही क्वेश्चन आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में आने की उम्मीद है, इस बात को ध्यान रखेंगे। बाकी क्वेश्चन आंसर तो बहुत सारे हैं, ठीक है, जो जो मैं बताऊंगा उन पर ज़्यादा फोकस करेंगे आप सभी। अगला है कि विद्यापति को हिंदी का सर्वप्रथम, अ, गीत काव्य लेखक किसने कहा है? तो इस पॉइंट को जरूर नोट कर लीजिए कि विद्यापति को हिंदी का सर्वप्रथम गीत काव्य लेखक किसने कहा है। उनका नाम है डॉक्टर शिव प्रसाद ने इनको, अ, गीत काव्य का लेखक कहा सर्वप्रथम, इस बात को ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। विद्यापति की कुछ प्रमुख रचनाएं आप ध्यान रखेंगे, जैसे कि भूपरिक्रमा, पर, ठीक है, पुरुष परीक्षा, ठीक है, लिखनावली, विभाग सागर, इनकी रचनाएं, इनकी कृतियां हैं, ठीक है। बाकी बहुत सारी हैं, पदावली है, कीर्तिलता है, तरंगड़ी है, कीर्ति पताका है। आप कम से कम छः तैयार कर लेंगे, क्योंकि ज़्यादा चार आता है तो छः आता है, ठीक है। और हम यही प्रयास करते हैं कि आप सभी का एग्जाम अच्छा जाए और हम यही कोशिश करते हैं कि आप सभी के लिए हम वही क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करें जो एग्जाम में कई बार पूछे हों, इस बार आने की संभावना है, क्योंकि हमारे पास पिछले हम छः सालों से यूट्यूब पे आप सभी को वीडियो शेयर कर रहे हैं, तो एक्सपीरियंस हमें हो गया है कि कौन सी यूनिवर्सिटी में और कौन-कौन से प्रश्न पूछे जाने की उम्मीद है, वही मैं आप सभी के समक्ष शेयर करता हूँ। और बस आप लोगों का सपोर्ट बना रहे तो हम पूरी कान मतलब कि पूरा अपना हम जितना भी कोशिश होती पूरी लगा देते हैं कि आपको वो प्रश्न आपकी परीक्षा में आए और आप अच्छे नंबर से उत्तीर्ण हों, ठीक है। इसी तरह के और भी बहुत सारे प्रश्न हैं और जो हमारे प्रमुख विद्यापति कवि हैं इनसे जुड़े करीब करीब एक दो प्रश्न देखने को मिलेंगे परीक्षा में, ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है। अब आ जाएंगे ठीक है, अमीर खुसरो। अमीर खुसरो भी एक प्रमुख हिंदी साहित्य के, हिंदी काव्य धारा के प्रमुख कवि हैं और इनका जीवन परिचय भी आप जान लीजिए, इनसे जुड़ा भी क्वेश्चन एक जरूर आएगा, ये श्योर है। हिंदी के प्रथम कवि माने जाने वाले अमीर खुसरो का जन्म जो है वो बारह सौ तिरपन ईस्वी में आधुनिक उत्तर प्रदेश के जिला एटा के पटियाली नामक गांव में हुआ था, ठीक है। उनके पिता सैफुद्दीन मोहम्मद तुर्कों के कबीले के सरदार थे तथा चंगेज खां से बचते हुए भारत में आकर बस गए थे, ठीक है। उसके, उनके गुरु का नाम निजामुद्दीन औलिया तथा और वे सूफी साधक थे। बचपन में ही पिता की मृत्यु हो जाने के कारण इसका अधिकांश बचपन अपने ननिहाल में व्यतीत हुआ, यानी कि नानी के घर, ठीक है। बचपन में ही खुस खुसरो को शिक्षा प्रदान करने के उचित प्रयास किए गए। उन्होंने हिंदी के अतिरिक्त संस्कृत भाषा, फारसी भाषा, अरबी, तुर्की आदि भाषाओं का ज्ञान प्राप्त किया। यानी कि अमीर खुसरो एक तरीके से कर सकते हैं कि मल्टी लैंग्वेज में स्पेशलिस्ट थे, यानी कि कई भाषाओं का ज्ञान था इन्हें, ठीक है। और इनकी जो शिक्षा शिक्षा है वो बहुत ही अच्छी प्रदान करने की कोशिश की गई है और बस इसी प्रकार लिखेंगे इनका परिचय और बाकी आप लोग इनकी कुछ रचनाएं लिख देंगे, ठीक है। बारह सौ तिरपन में इनका जन्म हुआ था, अलग-अलग जो कवि है उनके अनुसार अलग-अलग भी हो सकता है, ठीक है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न प्रस्तुत है कि अमीर खुसरो द्वारा रचित प्रमुख ग्रंथों के नाम लिखिए। तो इनके द्वारा बहुत सारे ग्रंथ हैं वो लिखे गए हैं, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। यहाँ पर उत्तर प्रस्तुत है कि विद्वानों ने उपलब्ध तथ्यों के आधार पर उनकी रचन हिंदी रचनाओं को बारह वर्गों में बांटा है, ठीक। कितने वर्गों में? बारह वर्गों में। पहला है कुछ पहेलियाँ इन्होंने लिखी हैं, मुकरियाँ भी लिखी हैं, निस्बतें भी लिखी हैं, दो सुखना भी लिखा है, ठीक है। और ढकोसना, गीत, कव्वाली, फारसी, हिंदी मिश्रित छंद, सूफी दोह, गजल, फोटकल छंद, खालिक बारी, ये प्रमुख इनकी कुछ बारह वर्गों में डिवाइड इनकी रचनाएं हैं। तो इस प्रकार की इन्होंने रचनाएं रची हैं जो कि एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि खुसरो खड़ी बोली के आदि कवि कहे जा सकते हैं, सिद्ध कीजिए।
बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी है कि खुसरो जिस हिंदी भाषा के बात करते हैं वह प्रस्तुता खड़ी बोली है, जिसे उस समय में हिंदू, ठीक है, हिंदवी या हिंदी कहा जाता था। पहले क्या था, जो खड़ी बोली थी उसे हिंदी या फिर हिंदवी कहा जाता था, ठीक है। और उसके पश्चात 1803 ईस्वी के पश्चात खड़ी बोली कहा जाने लगा, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे बेसिक सा परिचय। हालांकि खुसरो जी से जुड़ा एक दो प्रश्न देखने को मिलेंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है सूरदास। सूरदास जी का जीवन परिचय पढ़ लेंगे। सबसे पहले आपको जीवन परिचय में भी आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। जन्म कहाँ हुआ, किस सन में हुआ, माता पिता कौन थे, गुरु कौन थे, शिक्षा कैसे हुई, इन्होंने कौन कौन सी रचनाएं रची हैं, ठीक है, और इन्होंने अपने साहित्यिक जीवन में क्या योगदान दिया, धार्मिक क्षेत्र में, साहित्यिक क्षेत्र में या फिर सामाजिक क्षेत्र में, तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। वहीं से सारे क्वेश्चन फंसेंगे, ठीक है। तो जैसे कि अलग-अलग जीवन परिचय पढ़ लेंगे तो एक ही में आपको सारी जानकारी मिल जाएंगी। अगर अलग-अलग क्वेश्चन पढ़ेंगे तो थोड़ी-थोड़ी जानकारी आपको मिलेगी। जैसे कि सूरदास का जन्म वर्ष बताइए, तो इसके जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं सूरदास जी के। तो सूरदास जी के प्रादुर्भाव के विषय में विद्वानों में बहुत सारे मतभेद हैं। कुछ विद्वान इन्हें संवत 1535 में तथा कुछ संवत 1540 में, ठीक है, प्रादुर्भूत मानते हैं, मतलब इनका जन्म वर्ष मानते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग जो हमारे विद्वान हैं अलग-अलग का भी हैं, इसलिए इनका अलग-अलग जन्म मानते हैं, ठीक है। तो आप दोनों लिख देंगे, ठीक है। कुछ विद्वान इनका 1535 मानते हैं, कुछ 1540 मानते हैं, ठीक है। अगला है कि सूरदास जिनका जन्म कहाँ हुआ था, तो सूरदास जी के जन्म के रूप में दो गांवों का उल्लेख मिलता है, पहला फीही, दूसरा है रुनकता, ठीक है। बहुत सारे अलग-अलग भी और भी बहुत सारे गांवों के उल्लेख मिलता है, लेकिन आप भी उसी तरह उत्तर लिखेंगे, ठीक है, कि इनके गांव के स्थान के बहुत सारे मतभेद मिलते हैं, दोनों का नाम लिख दीजिएगा, सीही रुनकता, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि सूरदास जी का जो जन्म है, और ठीक है, सॉरी, सूरदास जी का जो निधन है यानी कि मृत्यु है, कहाँ और कितनी वर्ष में हुई थी? तो सूरदास जी का जो निधन है, मृत्यु, वो पारसौली में 105 वर्ष की उम्र में हुई थी। आप देख सकते हैं इन्होंने पूरा का पूरा शतक लगा दिया, मतलब कि ये 105 साल, मतलब 100 पे शतक होता तो इन्होंने शतक पार कर दिया, 105 वर्ष जीवित रहे। आप समझ सकते हैं कितने महान और कितने दयालु थे, और पारसौली नामक स्थान पे हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है, इनकी कुछ प्रमुख ग्रंथ हैं जो कि बहुत ही पॉपुलर हुए हैं, जो कि आपके हर M A, M S C, B Ed, ठीक है, कुछ भी कर रहे हैं आप जिनमें सब्जेक्ट हिंदी का थोड़ा भी माहौल है, ठीक है, वहाँ पर ये सारे प्रश्न आएंगे, ठीक है। सूरदास की जैसे रचना है सूरसागर, साहित्यिक लहरी और सूर सारावली, इनकी ये तीन प्रमुख रचित ग्रंथ है जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुए हैं, हर जगह क्वेश्चन आता है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि सूरसागर और सूर सारावली की कथा वस्तु किस ग्रंथ पर आधारित है? इस बात को ध्यान रखेंगे, जो इनकी रचना है, ठीक, ग्रंथ है सूरसागर और सूर सारावली, उसमें जो कथा है, उसमें जो बताया गया है वो किस चीज़ पर आधारित है? तो वो श्रीमद् भागवत कथा पर आधारित है, श्रीमद् भागवत पर आधारित है, इस बात को ध्यान रखेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है भी ये।
अगला प्रश्न कह रहा है भैया जो इनकी साहित्यिक लहरी एक रचना है सूरदास जी की, उसका विषय वस्तु क्या है? तो साहित्यिक लहरी में नायक, ठीक है, नायिका भेद का निरूपण शास्त्रीय आधार पर किया गया है, यानी कि जो साहित्यिक रचना है इनकी साहित्यिक लहरी, इसमें नायिका मतलब कि एक लेडीज महिला के भेद के निरूपण, ठीक है, निरूपण शास्त्रीय आधार पर किया गया है, यानी कि नायिका का भेद का वर्णन किया गया उसमें। और सूरदास जी किसके शिष्य थे? तो सूरदास जी वल्लभाचार्य के शिष्य थे। या फिर ऐसा भी प्रश्न हो सकता है कि सूरदास जी के जो गुरु थे उनका नाम बताइए, तो आप लिखेंगे वल्लभाचार्य। ओके, अगला प्रश्न प्रस्तुत होने जा रहा है कि तुलसी के पारिवारिक सदस्यों का नाम लिखिए, मतलब कि इनके परिवार में कौन-कौन था उनके नाम। तो पिता आत्माराम जी थे, माता हुलसी देवी थी, गुरु नरिहर दास जी थी, ठीक है। और गुरु का मतलब ये हुआ कि इनके दो गुरु थे, ठीक है। पहले तो इनके, ठीक है, मतलब कि एक तरीके वल्लभाचार्य भी थे, ठीक है, और इनके नरिहर दास भी थे, ठीक है। पत्नी इनका जो पत्नी थी उनका नाम रत्नावली था, ठीक है। उनकी बहुत ही अच्छी कहानी, जीवन परिचय पढ़ लेंगे, उसमें बहुत अच्छे आपको जानकारी मिलेगी, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि तुलसी के प्रमाणिक ग्रंथों का नाम लिखिए, यानी कि जिनको प्रमाणिक एक तरीके से मोहर लगने वाली रचनाएं कौन-कौन सी हैं, ठीक है। तो तुलसीदास जी से भी जुड़ा बहुत भी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, से उतर गया था बाय मिस्टेक, मैंने बोल दिया, सॉरी रियली सॉरी। ये सूरदास जी के गुरु हैं, ठीक है। सूरदास जी के गुरु वल्लभाचार्य हैं और जो तुलसीदास जी हैं, ठीक है, उनके गुरु नरिहर दास हैं, ठीक है। बाय मिस्टेक सॉरी रियली, वही तो मैं कह रहा हूँ कि ये क्या हो रहा है, बाय मिस्टेक सॉरी रियली आप सभी से चाहेंगे हम। और सूरदास जी के गुरु वल्लभाचार्य और तुलसीदास जी के गुरु है नरिहर दास जी और पत्नी है सूरदास, ओ तुलसीदास जी की, सॉरी बेर बेर बार बार हम बोल दे रहे हैं। तुलसीदास जी के जो गुरु हैं वो नरिहर दास जी हैं और इनकी जो पत्नी वो रत्नावली हैं, पिताजी आत्माराम है, माता जी हुलसी जी भी हैं। इनके पूरे परिवार के सदस्यों का नाम तुलसीदास जी की। तो तुलसीदास जी के प्रमाणिक ग्रंथ कौन कौन से एक तरीके से मोहर लगी उनमें, तो बारह माने जाते हैं जिनमें इनका नाम प्रस्तुत है। बहुत ही पॉपुलर ये रचनाएं हैं, दोहा वाली है, कविता वाली है, गीता वाली है, ठीक है, रामा रामाज्ञा प्रश्नावली है, रामचरितमानस है, विनय पत्रिका है, रामलला नहचु पार्वती मंगल है, जानकी मंगल, भैरवे रामायण वैराग्य संदीपनी है तथा श्री कृष्ण गीतावली। ये इनकी बारह प्रमुख ग्रंथ हैं जो कि बहुत ही पॉपुलर हुए हैं, बहुत ही प्रसिद्ध हैं, ठीक है, याद रखेंगे। अगला है कि प्रमुख कवि तुलसीदास के ब्रज भाषा में रचित काव्य ग्रंथों के नाम लिखे, जो ब्रज भाषा में लिखे। तो ब्रज भाषा में कवितावली, कृष्ण गीतावली, विनय पत्रिका, दोहावली तथा गीतावली, ये ब्रज भाषा में इनके काव्य ग्रंथ लिखे गए हैं श्री तुलसीदास जी के, ठीक है। और अगला है कि रामचरितमानस के सातों कांड का क्रमबद्ध नामोल्लेख कीजिए, मतलब स्टेप बाय स्टेप नाम लिखे। तो पहला है बालकांड, फिर आएगा अयोध्या कांड, फिर आएगा अरण्य कांड, फिर आएगा किष्किंधा कांड, फिर आएगा सुंदर कांड, फिर आएगा लंका कांड, लास्ट में आएगा उत्तरकांड। ये हैं सात कांड रामायण के, यानी कि रामचरितमानस के, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत ही हाई लेवल का। अगला प्रश्न कह रहा है कि रामचरितमानस रचना वर्ष बताइए, यानी कि कब रची गई थी। तो याद रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो रामचरित जो मानस रचना है ये संवत सोलह सौ इकतीस।
और जो सन की बात करें तो पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में शुरू की गई। ठीक है, रामचरितमानस की रचना वर्ष यही है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि रीतकालीन किस कवि ने कवि तुलसी और गंग को सुकवियों का सरदार कहा? भिखारी दास को कहा, इतना महत्वपूर्ण इसे आप इग्नोर भी कर सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि कविता करके तुलसी ना लफे, कविता लफी पा तुलसी की कला, या काव्य पंक्तियाँ तुलसी के विषय में किस आधुनिक कवि ने कही हैं? तो उनका नाम है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि औध। ये सारे क्वेश्चन पिछले सालों में कई बार रिपीटेड हैं, तो ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि गोसाई चरित और तुलसी चरित नामक रचित काव्यों के रचयिता का नाम उल्लेख कीजिए। ठीक है, तो उनका नाम है गोसाई चरित के रचयिता बेनी माधव दास जी हैं और तुलसी चरित के रचयिता का नाम है महात्मा रघुदास है। यानी कि कुछ रचनाएँ ऐसी हैं जो गोस्वामी तुलसीदास जी की, उनको उनके बाद जो कवि आए हैं उन्होंने भी लिखी हैं, ठीक है, उनके जीवन के ऊपर। तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है, गोसाई चरित के रचयिता बेनी माधव और तुलसी चरित के रचयिता महात्मा रघुवर दास जी। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। अगला प्रश्न भैया प्रस्तुत है कि रामचरितमानस के प्रथम टीकाकार कौन है? तो याद रखेंगे रामचरितमानस के प्रथम टीकाकार बाबा रामचरण दास जी हैं। याद रखेंगे, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, यानी कि सबसे प्रथम शुरुआत इन्होंने एक तरीके से टीका इन्होंने ही लगाया था। ठीक है, बाद में गोस्वामी तुलसीदास जी आए। ओके, अगला क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है, कबीर दास जी से जुड़ा। कबीर दास जी का पहले तो पहले आपको जीवन परिचय पढ़ लेना है। जीवन परिचय में ये आपको मिलेगा जन्म कहाँ पर, माता पिता, शिक्षा दीक्षा, गुरु, ठीक है, साहित्यिक जीवन में योगदान, धार्मिक क्षेत्र में क्या योगदान रहा है, सामाजिक क्षेत्र में क्या योगदान रहा है, ठीक है, ये सब आपको तैयार कर लेना, ये हंड्रेड परसेंट फंसेगा फंसेगा। कबीर दास जी से जुड़ा आपकी परीक्षा में करीब करीब आठ से दस नंबर का प्रश्न आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। ओके, खास करके इनके सामाजिक और धार्मिक जो इनका मतलब कि स्थित है या फिर धर्म सुधार है, धर्म सुधारक भी हैं और समाज सुधारक भी कहे गए हैं कबीर दास जी, तो इनसे भी जुड़ा क्वेश्चन आता है। तो कबीर के समय की सामाजिक एवं धार्मिक स्थिति पर प्रकाश डालिए। ठीक है, तो सामाजिक स्थिति पहले लिखेंगे, फिर धार्मिक स्थिति। कबीर का युग वैमनस्य, विरोध, आडंबर, सांप्रदायिकता, पाखंड, कुरीतियों और कुंठाओं से ग्रस्त था। हिंदू जात का सामाजिक जीवन जर्जर और विशृंखल हो गया था, यानी पूरी तरह से खोखला। हिंदुओं की वर्ण व्यवस्था जटिलतम रूप धारण कर चुकी थी या फिर करती जा रही थी। ब्राह्मण, पांडे, पुजारी और मुल्ला मौलवी धर्म के ठेकेदार बन गए, बने हुए थे। उन्होंने या फिर इन्होंने जाति पात के बंधन कठोर करके हिंदू जनता में विष के बीज बो दिए।
उच्च जातियों निम्न कोट की जातियों को हेय तथा निंदनीय समझती थी, यानी कि जो भाई अच्छे मतलब कि थोड़ा अच्छे जात के लोग थे वो नीचे जात वाले लोगों को मतलब कहते दुत्कारते थे, उनको रिस्पेक्ट नहीं देते थे, उनसे जो चाहे जो काम कराते थे उसके बदले पैसे भी नहीं देते थे, ठीक है। एक तरह से उनको बैठना भी उचित नहीं समझते थे कि वो हमारे बराबर या हमारे पास बैठ सकें, ठीक है। तो इस तरीके का सिस्टम हो गया था, ओके। उसके बाद निम्न वर्गीय समुदाय में जटिलतम वर्ण व्यवस्था के कारण ठीक तिरस्कृत मतलब तिरस्कार किया जाता था, ठीक है, तिरस्कृत किया जा रहा था। अब निम्न वर्ग के समक्ष मुस्लिम धर्म का ही द्वार उन्मुख था, जिसमें जातिगत भेदभाव नहीं था। ऐसी विषम सामाजिक परिस्थितियों में संत कबीर जी ने सामाजिक कुरीतियों और मिथ्या अविश्वासों का खंडन किया और दोनों जातियों के भेदभाव की खाई को पाटने के लिए भरकस प्रयत्न किया। यानी कि इन्होंने न भेदभाव मतलब कि आप जिस भी जात के हों, एक समान व्यवहार, एक समान सुविधाएँ, जो जिस लायक है उसको उस लायक सुविधाएँ मिलनी चाहिए, ठीक है, और सभी को एक नज़र से देखना चाहिए, ठीक है। धर्म का या फिर किसी भी कोई विरोध ना करे, ठीक है, किसी जाति पात को लेकर किसी को ठेस ना पहुंचाए, ठीक है। तो इन सभी में बहुत ही अपना प्रयास किया है कबीरदास जी ने समाज सुधार में, तो बहुत ही इनका योगदान रहा सामाजिक क्षेत्र में भी, इसलिए ये इस प्रकार आप लिखेंगे सामाजिक क्षेत्र में इनका योगदान। अब इसी तरह आप धार्मिक स्थिति भी लिखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है। कबीर के युग में नाना प्रकार की धार्मिक साधनाओं का प्रचलन था। हिंदू धर्म, वैष्णव, शैव, शाक्त, बौद्ध और जैन जैसे अनेक धार्मिक संप्रदायों में विभक्त हो गया था। फिर ये संप्रदाय भी अनेक उपभोगों में विभक्त या फिर विभाजित हो गए थे। ब्राह्मण समाज के ठेकेदार बने हुए थे। मुसलमान तलवार के बल पर हिंदुओं को मुस्लिम धर्म ग्रहण करने के लिए बाध्य कर रहे थे। यानी कि जो मुस्लिम लोग थे वो हिंदू लोग को क्या करते थे कि अगर आप मुस्लिम धर्म नहीं स्वीकार करेंगे तो हम आपकी तलवार से गला काट देंगे। तो इस तरीके की कंडीशन हो गई थी। लेकिन कबीरदास जी ने अपना बहुत ही प्रयास किया और बहुत ही धार्मिक क्षेत्र में अपना योगदान दिया, तब जाके धर्म के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा परिवर्तन देखने को मिला और बहुत ज़्यादा बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है कबीरदास जी का धर्म के क्षेत्र में। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, जब जब मैंने देखा है तब तब प्रश्न आया ही है, ठीक है, इनके इनसे जुड़ा। आप परिचय तैयार कर लेंगे, पूरा जीवन परिचय, तो जीवन परिचय में आपको पूरी जानकारी मिली जाएगी और बाद में आप इनका धर्म, धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र में योगदान, बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है। और कबीर काव्य में ज्ञान और भक्ति भावना को स्पष्ट करते हुए ब्रह्म की अवधारणा पर प्रकाश डालिए। ये भी कई बार प्रश्न परीक्षा में देखने को मिला है कि कबीरदास जी की काव्य जो रचनाएं हैं तो इसमें भक्ति भावना को स्पष्ट कीजिए, किस प्रकार की भक्त भावना, किस प्रकार भगवान से लगाव इन्होंने व्यक्त किया है, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर ढंग से, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन भी और बहुत पॉपुलर तरीके से इन्हें समझाया भी है, ठीक है। तो बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन एग्जाम में आने की पूरी उम्मीद है।
तो उत्तर आपके समस्त है, देखिए पूरा का पूरा, और उसके साथ साथ आपको पूरा उत्तर देखने को मिल रहा है और उसके जो एक एक उदाहरण भी आपको देखने को मिल रहा है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन तैयार कर लीजिएगा। अगला भी क्वेश्चन है, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न आपको देखने को मिलेगा कि इनका जन्म कहाँ पर हुआ। जन्म कबीरदास जी का उन्नीस सौ अट्ठानबे ईस्वी काशी में हुआ था। इनके भी जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं, अलग-अलग कवि अलग-अलग जो विद्वान हैं वो अलग-अलग मानते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। लेकिन आप लोग उन्नीस तो सॉरी तेरह सौ अट्ठानबे भी लिख सकते हैं, ठीक है, और आप चाहें तो अन्य भी अगर आपको जानकारी तो वो भी लिख सकते हैं। मुसलमानों के अनुसार कबीर के गुरु कौन थे? तो इन्होंने कभी मुसलमान जो क-, मतलब कि गुरु थे उनसे भी कुछ शिक्षा ली है, दीक्षा ली है, तो इसलिए बताया जा रहा है कि मुसलमान आ, मतलब मुसलमानों के अनुसार कबीर के गुरु कौन थे, ठीक है। तो मुसलमानों के अनुसार कबीर के गुरु सूफी फकीर शेख तकी थे। कबीर किस शासक के समकालीन थे? तो कबीर दास जी जो, जो थे ये कबीर दास जी सिकंदर लोदी के समकालीन थे, यानी कि सिकंदर लोदी का सपोर्ट करते थे, ठीक है, उन्हीं के समकालीन थे। अगला है कबीर को वाणी का डायरेक्टर किसने कहा है? तो उनका नाम है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कबीरदास जी को वाणी का डायरेक्टर कहा है, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। और कबीरदास जी की बहुत ही पॉपुलर एक इनकी रचना है जिसका नाम है बीजक, ठीक है, एक तरीके से एक पैकेज है, ठीक है, और इस पैकेज के कई सारे छोटे-छोटे पार्ट हैं, ठीक है। बीजक इनका बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही प्रसिद्ध इनका संग्रह है, ठीक है, और इस बीजक संग्रह में इनकी तीन रचनाएं फूटी हैं और तीन के प्रमुख रचनाएं फूटी जिनका नाम है पहला साखी, दूसरा है सबद, तीसरा है रमैनी। यानी कि बीजक जो है इनकी प्रमुख रचना है। कबीर की वाणी के संग्रह को बीजक कहते हैं और बीजक के तीन भाग हैं, साखी, सबद, रमैनी, जो कि बहुत ही पॉपुलर है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कह रहा है कि कबीर के पारिवारिक सदस्यों का नाम लिखिए। तो माता पिता का नाम नीमा नीरू था, पत्नी लोई थी, पुत्रो पुत्री कमाल और कमाली थी। सिंपल सा उत्तर, ठीक है। कोई मान लीजिए क्वेश्चन आ जाए कि कबीरदास जी के पिता का क्या नाम था, तो आप लिखेंगे नीमा। पिताजी के मतलब कि कबीरदास जी की पत्नी का क्या नाम था, तो लोई। तो इस प्रकार उत्तर लिखेंगे, ठीक है। अगला कबीरदास का निधन यानी कि मृत्यु कब और कहाँ हुई थी, तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। इनका जो निधन है वो 1518 ईस्वी में मगहर एक स्थान है, ठीक है, वहीं पर इनका देहवासन यानी कि मृत्यु हुई थी कबीरदास जी की, याद रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि जायसी का जन्म यानी कि अब जायसी जी से जुड़े भी बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मलिक मोहम्मद जायसी, ठीक है, मोहम्मद जायसी के जन्म के भी बहुत सारे मतभेद हैं, अलग-अलग कवि अलग-अलग विद्वान अलग-अलग मानते हैं, ठीक है। लेकिन जो ज़्यादा कुछ जो पॉपुलर हुआ है, जो ज़्यादा लोगों ने माना है, वो है चौदह सौ तिरानबे ईस्वी में मानते हैं तथा कुछ लोग चौदह सौ तिरसठ में मानते हैं जायसी जी का जन्म, ठीक है। तो जायसी जी के गुरु का नाम बताइए। तो जायसी जी के दो गुरु थे, पहला था सैयद अशरफ जी और दूसरे हैं, ठीक है, मोहिउद्दीन। तो ये दो प्रमुख गुरु हैं जायसी जी के, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि जायसी ने अपने पूर्ववर्ती कितने प्रेमाख्यानों का उल्लेख किया है, ठीक है। तो इन्होंने अपने पूर्ववर्ती समय में जिन प्रेमाख्यानों का उल्लेख किया है, आप एक तरीके से बोल सकते हैं रचनाओं के बाद लिखा है जिसमें प्रेम की भावना दिखाई गई है, ठीक है। तो इनकी जो प्रमुख रचनाएँ जो कि प्रेमाख्यानों पे आधारित थी, जिनका उल्लेख मिलता है, पहला है मुग्धावती, दूसरा है मृगावती, तीसरा है मधुमालती और चौथा है प्रेमावती, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि मलिक मोहम्मद जायसी के काव्य ग्रंथ का नाम लिखिए, ठीक है। तो इनके कई सारे प्रमुख काव्य ग्रंथ हैं, जिसमें से पहला है पद्मावत, दूसरा है अखरावट, तीसरा है आखिरी कलाम, और चौथा है चित्ररेखा, अगला है कहरानामा, फिर मसलानामा तथा कन्हावत जायसी के प्रमुख काव्य ग्रंथ हैं। लेकिन जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, जिसके बारे में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो है पद्मावत। जायसी जी की पद्मावत बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुई है अन्य रचनाओं के मुकाबले, तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हाई लेवल का है, तो तैयार करके जरूर जाएंगे। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास में जायसी के कुल कितने ग्रंथों का नामोल्लेख किया है, ठीक है। तो ये रामचंद्र जी के अनुसार है, तो इन्होंने कहा कि भैया तीन ग्रंथों का उल्लेख इन्होंने माना है रामचंद्र शुक्ल जी ने। पहला है आखिरी कलाम, दूसरा है अखरावट और तीसरा है पद्मावत। ये है आचार्य रामचंद्र जी के अनुसार। अगला क्वेश्चन है कि जायसी कहाँ के रहने वाले थे और किसके समकालीन थे? तो जायसी जी उत्तर प्रदेश के अमे-, अमेठी के निकट जायस के रहने वाले थे और ये जो जिस शासक के समकालीन थे उनका नाम था शेर शाह सूरी, ठीक है। ये शेर शाह सूरी के समकालीन थे। जैसे एग्जाम्पल के लिए ऊपर मैंने आपको बताया था कि कबीर दास जी जो थे ये जो समकालीन थे वो सिकंदर लोदी के थे, ठीक है। किसके थे? सिकंदर लोदी के थे कबीर दास जी। और वहीं पर जो मलिक मोहम्मद जायसी जी हैं, ठीक है, ये जिसके साम-, समकालीन थे उनका नाम है शेर शाह सूरी, ठीक है। अगला है कि जायसी के काव्य ग्रंथ अखरावट की विशेषता क्या थी? तो उसकी मुख्य जो पार्ट है, मुख्य विशेषता है अखरावट की रचना में, वो देवनागरी वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर तत्व ज्ञान संबंधी बातें कही गई हैं। ये सबसे पहली और प्रथम विशेषता है इनकी ग्रंथ की अखरावट की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि चित्ररेखा किस प्रकार का काव्य है? तो चित्ररेखा जो रचना है वो है एक लघु, ठीक है, प्रेमाख्यान काव्य है, एक कविता है, ठीक है, रचना है।
चित्ररेखा, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि किस आलोचक के प्रेमाख्यान का मतलब उसमें प्रेम का वर्णन किया गया है, ठीक है, तो इसी आधार पर रचना रची गई है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला कि किस आलोचक ने पद्मावत को अपने ढंग की अकेली ट्रेजिक कृति कहा है, तो उनका नाम है विजय देव नारायण सिंह। इतना महत्वपूर्ण है, इसे इग्नोर कर देंगे। अगला महत्वपूर्ण है कि पद्मावत में कितने चौपाई के बाद एक दोहा है, तो पद्मावत में सात चौपाई के बाद एक दोहा है, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखेंगे। पद्मावत की भाषा क्या है, तो पद्मावत की जो भाषा है वो ठेठ अवधि है, याद रखेंगे। आखिरी कलाम में किसका वर्णन है, आखिरी कला कलाम जो है उसमें कयामत का वर्णन है, इतना महत्वपूर्ण नहीं, इग्नोर भी कर सकते हैं इस प्रश्न को। अब केशव दास जी से जुड़े क्वेश्चन आएंगे परीक्षा में, ठीक है, तो केशव दास जी का भी पूरा का पूरा पहले जीवन परिचय पढ़ लेंगे, ठीक है, उसके बाद भी आगे बढ़ेंगे। तो केशव दास जी की कुछ प्रमुख रचनाएं जिसमें रतन बावनी है, रसिक प्रिया है, नखशिख है और छंदमाला है, राम, ठीक है, जस चंद्रिका है, कुछ प्रमुख इनकी रचनाएं जो कि आपको कम से कम छः तो तैयार कर लेना है, ठीक है। बस जीवन परिचय पढ़ लेंगे केशवदास जी का, उसके बाद कुछ रचनाएं पढ़ लीजिएगा इनकी। अगला कि केशव की रचनाओं पर दरबारी प्रभाव परिलक्षित होता है, स्पष्ट कीजिए, इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी कदार आता, आप बेशक इग्नोर भी कर सकते हैं। और अगला है केशव कैसे कवि थे, तो केशव रीतबद्ध कवि थे, कई बार क्वेश्चन आया था परीक्षा में, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। राम के चरित्र को आधार बनाकर केशव ने किस ग्रंथ की रचना की है, उसका नाम है रामचंद्रिका। ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में आ चुका है। अगला क्वेश्चन कह रहा है केशव के हृदयहीन किस आलोचक ने कहा है, केशव को हृदयहीन किस आलोचक ने कहा, तो उनका नाम है रामचंद्र शुक्ल जी। अगला क्वेश्चन है कठिन काव्य का प्रेत किस कवि का विशेषण है, आचार्य केशवदास जी का। ये कई बार हमेशा प्रश्न परीक्षा में रिपीटेड है, ये क्वेश्चन आता है कि कठिन काव्य का प्रेत किस कवि का विशेषण है, तो वो है आचार्य केशवदास जी का। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। अब बिहारी जी से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, तो बिहारी जी का पहले के पहले तो आपको जीवन परिचय तैयार कर लेना है, पूरा का पूरा जीवन परिचय यहाँ पर प्रस्तुत है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। बिहारी जी से भी जुड़ा एक दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। जन्म कहाँ पर हुआ और किस सन में हुआ, पूरी जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत है, आप पढ़ लेंगे। टाइम का थोड़ा शॉर्टेज है इसलिए हम आपको डिटेल में नहीं एक्सप्लेन कर पाएंगे, लेकिन बिल्कुल सिंपल भाषा में मैंने इनका जीवन परिचय आपके समक्ष प्रस्तुत प्रस्तुत करने का प्रयास किया है, तो आप सिंपल सा पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बिहारी का जन्म कब और कहाँ हुआ था, तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो बिहारी जी का जन्म संवत सोलह सौ बावन ईस्वी में ग्वालियर में हुआ था, ठीक है। और बिहारी का बाल्यकाल व्यतीत हुआ बुंदेलखंड में। बिहारी के प्रमुख आश्रयदाता नरेश का नाम था सवाई राजा जय सिंह। बिहारी रीत काल के किस धारा के कवि थे, ये महत्वपूर्ण है, कई बार प्रश्न आया परीक्षा में, तो वो रीत सिद्ध धारा के कवि हैं। बिहारी किस संप्रदाय के अनुयायी थे, ठीक है, वो राधा बल्लभी संप्रदाय के थे, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। इनकी बहुत ही पॉपुलर रचना है जिसका नाम है बिहारी सतसई, वो बहुत ही पॉपुलर हुई है, ठीक है। तो बिहारी ने सतसई की रचना किसके आदेश पर की थी? तो वो राजा जय सिंह के आदेश पर की थी। बिहारी की कितनी रचनाएं हैं? तो बिहारी ए, ठीक, बिहारी की कितनी रचनाएं हैं? तो एकमात्र सतसई ही इनकी प्रमुख रचना है, ठीक है। सतसई किस प्रकार का ग्रंथ है, ये भी क्वेश्चन आया कई बार, तो मुक्तक काव्य है, याद रखेंगे। सतसई को मुक्तकों का गुलदस्ता किस आलोचक ने कहा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा, ये भी कई बार आया है परीक्षा में। अगला कि बिहारी में, बिहारी ने गागर में सागर भर दिया किसकी उक्ति है? ये बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है कि बिहारी ने गागर में सागर भर दिया। आ, इस पंक्ति को स्पष्ट कीजिए, इस पंक्ति की व्याख्या कीजिए। ऐसा कई बार परीक्षा में आया है, तो इस बार भी आने की पूरी उम्मीद है, तो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, डिटेल में। बिहारी किस जात के हैं? तो ब्राह्मण माथुर चौबे हैं, ठीक है। बिहारी सतसई किस भाषा में मतलब कि जो बिहारी सतसई रचना उसमें किस भाषा का प्रयोग किया गया है? तो वो प्रयोग किया गया है ब्रज भाषा का, ठीक है, याद रखेंगे। बिहारी के गुरु नरिहर दास जी थे, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अब घनानंद जी से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, तो पहले आपको घनानंद जी का जीवन परिचय पढ़ लेना है, जन्म कहाँ पर हुआ और किस सन में हुआ, मृत्यु कहाँ हुई, ये सब जानकारी आप पढ़ लेंगे, ठीक है। और घनानंद जी के किस संप्रदाय में दीक्षित हुए, तो आप पढ़ लेंगे, निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हुए, कई बार प्रश्न आया है, ठीक है, परीक्षा में। घनानंद जी की रचनाएं कौन कौन सी हैं याद कर लेंगे, ठीक है। इनकी इकतालीस रचनाओं का उल्लेख मिलता है, जिसमें से कुछ प्रमुख हैं, जैसे कि नंबर एक पे सुजान सागर, ठीक है, फुजान हित, कृपावंद निबंध, प्रेम सरोवर, तो ब्रज विलास, तो ये कुछ रचनाएं इनकी पढ़ लेंगे और तैयार कर लेंगे, कम से कम छः रचनाएं, ठीक है। तो मैंने बता ही रखा कि छः या चार आएगा ज़्यादातर। और इसी तरह के और भी क्वेश्चन जो कि आपके समक्ष प्रस्तुत तैयार कर लेंगे। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी पे जुड़े क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म काशी में, इनके पिता का नाम यहाँ पर है, माता का नाम है, ठीक है। इनकी रचनाएं हैं और इनको उपाधि किस चीज़ की मिली है और बहुत सारी रचनाएं हैं, किस युग से इनका मतलब किस युग से इनका जो शुरुआत है वो हुआ है। तो भारतेंदु नाम पर किस युग की शुरुआत हुई, तो भारतेंदु युग की जो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं ना, इन्हीं के नाम से भारतेंदु जो युग है इसकी शुरुआत हुई थी। इनके उपन्यास हैं सुलोचना, सावित्री चरित्र, महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे, हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। इसी तरह आपको जयशंकर प्रसाद जी से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, कामायनी इनकी प्रमुख रचना है, उस पर जुड़ा क्वेश्चन आएगा, जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय तैयार कर लेंगे, ठीक है। और अज्ञेय जी से भी जुड़े कई सारे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, यानी कि जिनको बोला जाता है हीरा, ठीक है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय इनका पूरा नाम है अज्ञेय जी का। तो इनके जो तार सप्तक हैं इससे जुड़ा क्वेश्चन जरूर आता है। तो तार सप्तक पहला है 1943, दूसरा है तार सप्तक उन्नीस सौ इक्यावन और तीसरा तार सप्तक है उन्नीस सौ उनसठ और चौथा तार सप्तक है उन्नीस सौ उन्यासी। ठीक है, तार सप्तक के अंतर्गत सात कवियों की कविताएँ संकलित हैं। इनके नाम इस प्रकार हैं, जैसे कि भूषण अग्रवाल जी, प्रभाकर माचवे, गिरिजा कुमार माथुर, रामविलास वर्मा और अज्ञेय। ये तैयार कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आता है हमेशा और इस बार भी उम्मीद है आने की। ठीक है, और अज्ञेय जी से और भी सारे क्वेश्चन आप पढ़ लेंगे। ठीक है, तो इनका पूरा जीवन परिचय तैयार कर लीजिएगा, उनकी कुछ प्रमुख रचनाएं। ठीक है, मैं आपको बता दूं फिर से, ध्यान रखेंगे, जो हिंदी का पेपर होता है उसमें कुछ क्वेश्चन भी आते हैं और साथ-साथ में उसमें कुछ संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए आता है, संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए भी आता है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो संदर्भ सहित व्याख्या, कोई पैराग्राफ दिया जाएगा चार से पाँच लाइन का, या फिर कोई, ठीक है, पंक्ति दी जाएगी तीन से चार लाइन की पैराग्राफ। ठीक है, तो उसका आप लोगों को संदर्भ लिखना होता है कि भाई ये जो पैराग्राफ है वो किस लेसन का है और इसके रचनाकार कौन है और उसके बाद उसमें किस चीज़ के बारे में बताया गया, बस उसी का आपको हिंदी में मतलब लिखना होता है। बस इस तरह आपको संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए आता है। लेकिन संदर्भ सहित व्याख्या वाला पोर्शन हम नहीं इंक्लूड कर रहे हैं, क्योंकि उसमें क्या आता है ना, कोई भी कभी मतलब कि कोई भी पैराग्राफ आ सकता है, कोई फिक्स नहीं होता है। लेकिन क्वेश्चन तो फिक्स होते हैं कि भाई ये क्वेश्चन आए हैं और इस बार भी आएंगे, तो पैराग्राफ फिक्स नहीं रहता, इसलिए उसको नहीं कवर कर रहे हैं। वो अपने अनुसार आप पढ़ लेंगे अपने सीरीज क्वेश्चन बैंक से। और ये पूरा का पूरा महासंग्राम वीडियो, इससे पहले भी मैंने एक महासंग्राम वीडियो अपलोड कर दी है, जो कि आपको व्हाट्सएप पे जो छात्र मैसेज करेंगे उनको हम भेज देंगे। तो उस दिन का महासंग्राम वीडियो और ये आज का महासंग्राम वीडियो, इन दोनों वीडियो को देख लीजिए। इसमें जो जो मैंने क्वेश्चन बताया उनको तैयार कर लीजिए। मैं गारंटी लेता हूँ आप पचहत्तर में से साठ नंबर पक्का लेकर आएंगे, इस बात की श्योर है। ठीक है, बाकी वीडियो लंबी हो गई काफ़ी ज़्यादा, और इस पीडीएफ को हम व्हाट्सएप पे, Telegram पे दोनों पे देंगे, लेकिन जो छात्र में मैसेज करेंगे। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।